हेलो स्टूडेंट, अगर आप क्लास टेंथ या ट्वेल्थ में हैं और अगर आपके किसी भी सब्जेक्ट के अंदर कंपार्टमेंट आई है तो आप अपने compartment exam को किस तरीके से क्रैक कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको कितने मार्क्स लाने होंगे, ठीक है, और ये मार्क्स लाने के लिए आपको कितना पढ़ना होगा, क्या पढ़ना होगा और कैसे पढ़ना होगा। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में चल रहे होंगे जिनकी भी कंपार्टमेंट आई है। तो आज की वीडियो स्पेशली उन्हीं स्टूडेंट के लिए है जो इस तरह के क्वेश्चन जो है अपने दिमाग में रखे हुए हैं। तो इन सभी क्वेश्चन का जवाब आपको मिलने वाला है इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम जानेंगे क्या जो हमारा मेन मोटिव है या मेन जो हमारा इसमें फोकसिंग पॉइंट है कि हमें पासिंग क्राइटेरिया, यानी कि इसका पासिंग क्राइटेरिया क्या होगा कि हमें कितने मार्क्स लाने होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का दोनों का अलग अलग होते हैं, तो दोनों में मैं क्या करती हूँ, दोनों को अलग अलग बता देती हूँ। अगर मैं क्लास टेंथ की बात करूं, अगर मैं क्लास टेंथ की बात करूं तो इसमें प्रैक्टिकल प्लस थ्योरी के दोनों के मार्क्स जो है वो ऐड करके आपको यहां पर 33% मार्क्स लाने होंगे, ठीक है, 33% मार्क्स लाने होंगे, यानी कि आपको 100 में से 33 मार्क्स लाने हैं। क्लियर है, थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों को मिला करके, ठीक है। ये तो हो गया हमारा क्लास टेंथ का। लेकिन अगर मैं बात करूं वही क्लास ट्वेल्थ की, तो क्लास ट्वेल्थ के अंदर यहां पर आपका जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा अलग है। वो कैसे अलग है कि यहां पर आपके प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों के मार्क्स अलग अलग तरीके से काउंट किए जाते हैं, ठीक है, वो अलग अलग रहते हैं। तो आपको प्रैक्टिकल थ्योरी दोनों को मिलाकर आपके मार्क्स ऐड नहीं होते हैं, तो आपको प्रैक्टिकल में अलग लेने होंगे पासिंग मार्क्स और आपको थ्योरी में अलग पासिंग मार्क्स लेने होंगे। क्लियर है। अब यहां पर हम थ्योरी की बात करते हैं, ठीक है। अब जैसे आपका सब्जेक्ट है, ठीक है, हिस्ट्री है या फिर पॉलिटिकल साइंस है या फिर ज्योग्राफी है या फिर आपका इकोनॉमिक्स है, ठीक है, एटसेट्रा। तो मैं बात करती हूँ यहाँ पर थ्योरी प्लस आपके प्रैक्टिकल एग्जाम की। तो हिस्ट्री के अंदर आपका प्रैक्टिकल मार्क्स कितने का होता है, हिस्ट्री के अंदर आपका प्रैक्टिकल मार्क्स होता है ट्वेंटी मार्क्स का, और थ्योरी एग्जाम जो होता है वो होता है आपका एटी मार्क्स का। टोटल टोटल कितने हो गए आपके, हंड्रेड हो गए, ठीक है। इसी तरीके से पॉलिटिकल साइंस में होता है, लेकिन ज्योग्राफी के अंदर आपका जो प्रैक्टिकल एग्जाम होता है वो थर्टी मार्क्स का होता है, ठीक है। प्रैक्टिकल एग्जाम थर्टी मार्क्स का होता है और सेवेंटी मार्क्स के आपके थ्योरी एग्जाम होता है। क्लियर। तो तब जाकर क्या बन जाते हैं, हंड्रेड बन जाते हैं, ठीक है। इसी तरीके से आपके इकोनॉमिक्स में है ट्वेंटी एटी का, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम यहां पर इस पर फोकस करते हैं 80 पर, यानी कि जो हमारा थ्योरी एग्जाम है, थ्योरी एग्जाम के लिए आपको कितने मार्क्स लाने होंगे, ठीक है। तो मैं मोटा मोटा सा आइडिया दे देती हूं। तो आपको यहां पर कितने मार्क्स लाने हैं, यहां पर आपको 27 मार्क्स लेकर आने हैं। कितने मार्क्स लाने हैं, 27। तो आप बहुत सारे बच्चे ये सोचते हो कि यार 27 मार्क्स ही तो लाने हैं, पढ़ जाएंगे इतना, 30 नंबर का पढ़ जाएंगे, आएंगे 27, बहुत अच्छी बात है। नहीं बच्चे, आप जितना कम सोचकर चलोगे ना उससे ही कम आएंगे आपके मार्क्स, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा सा बड़ा सोचते हो, यानी कि आप 50 के आसपास सोचते हो कि मैं जो है 50 नंबर का बहुत अच्छे से पढ़कर जाऊंगा, तब कहीं जाकर आप ये अनुमान लगा सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं या फिर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मेरे मार्क्स जो है वो 27 या 30 के बीच में आ जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपने 27 तक का सोचा है तो बच्चे बिल्कुल पास नहीं होने वाले हो, टू बी वेरी फ्रैंक, है ना। तो मायूस नहीं होना। तो आपको क्या करना है, आपको 50 मार्क्स तक का ऐसा पढ़कर जाना है जिसको आप जो है भूलो नहीं और अपने एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आए उसको आप बहुत अच्छे से इजीली अटेम्प्ट कर सको, उसका इजीली आंसर दे सको। तो आपको क्या करना है, 80 वाले थ्योरी मार्क्स में आपको 27 मार्क्स लाने के लिए आपको कितना पढ़ना है, आपको पढ़ना है कम से कम भी 50 नंबर का, ठीक है। अगर मैं बात करती हूँ किसकी, सेवेंटी की बात करती हूँ तो सेवेंटी में आपको कितने मार्क्स लेकर आने हैं, सेवेंटी अगर थ्योरी मार्क्स है आपका, ठीक है, थ्योरी है आपकी, तो आपको कम से कम आपको कितने मार्क्स लाने होंगे, ट्वेंटी थ्री मार्क्स लाने होंगे, ठीक है, ट्वेंटी थ्री मार्क्स लाने होंगे, तब जाकर आप उम्मीद जगा सकते हो कि हम जो है वो पास हो जाएंगे। लेकिन वो ट्वेंटी थ्री मार्क्स आने ही चाहिए, नहीं होने चाहिए। तो इसका प्रैक्टिकल तो आपका एग्जाम हो चुका है, ठीक है, लेकिन अब यहां पर आपको थ्योरी में कितने लेकर आने हैं, ट्वेंटी थ्री मार्क्स लेकर आने हैं। क्लियर बच्चा? अब यहां पर जो क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चन क्या है, कितने मार्क्स लाने होंगे और कितना पढ़ना होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको थर्टी थ्री परसेंट तो मार्क्स लाने होंगे। जैसे मैंने कहा ना कि किसी में आपको जो है अगर आपका एटी का है तो उसमें आपको कितने मार्क्स लेकर आने, उसमें आपको ट्वेंटी सेवन मार्क्स लेकर आने। अगर आपका सेवेंटी का है एग्जाम, थ्योरी एग्जाम, तो आपको उसमें कितने लेकर आने हैं, ट्वेंटी थ्री मार्क्स लेना है। तो ये तो इस क्वेश्चन का जवाब हो गया। कितना पढ़ना होगा, कितना पढ़ना होगा, आपको कम से कम फिफ्टी मार्क्स का तो पढ़ना ही पढ़ना होगा। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि मैडम फिफ्टी मार्क्स का कैसे पढ़ें, क्यों, क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए और जो है हमें किस तरीके से पढ़ना चाहिए। तो ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा। अब यहां पर हम बात करते हैं किसकी, इन क्वेश्चंस की। सो, आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको ये देखना है कि जिन चैप्टर्स की वेटेज ज्यादा है, जिन चैप्टर से काफी सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है, तो आपको उनको क्या करना है, सबसे पहले उनकी आपको वन शॉट रिकॉर्डिंग देख, वन शॉट वीडियोस देखनी है, ठीक है। तो आपको यहां पर अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की इस चैनल पर आपको सारे सब्जेक्ट के, सभी सब्जेक्ट के आपको सारे वन शॉट्स जो है वो मिल जाएंगे। तो आपकी जिस सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस, सॉरी, जिस चैप्टर की इंपॉर्टेंस ज्यादा है, जहां से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो वहां आप उनको क्या करना है, आप उनके वन शॉट देख लीजिए। सारे नहीं करने आपको, जिनका, जिन चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक। अब आपका क्वेश्चन ये रहेगा कि मैडम ये कैसे पता चलेगा कि किस चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चन आएंगे, तो इसके लिए क्या है, इसके लिए आपके लिए एक और सोल्यूशन है कि आप ये देखिए कि पिछले सा, पांच साल के पीवाईक्यूज में से किस चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूं कि आपको सारे के सारे चैप्टर पढ़ने हैं, बस आप इतना पढ़ लीजिए कि किस चैप्टर से आपके क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं, आप उनका वन शॉट देख लीजिए और उनके वन शॉट देखकर आप थोड़े से नोट्स बनाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जब आप छोटे छोटे नोट्स बनाते हो तो इससे जब आप लिखते हो ना, इससे दो फायदे होंगे। एक तो आपकी राइटिंग स्पीड जो है वो तेज हो जाएगी, राइटिंग स्पीड बढ़ जाएगी, दूसरा ये हैंडराइटिंग भी आपकी सही हो जाएगी, ठीक है, किसी की गंदी बंदी है तो वो भी सही हो जाएगी, राइट। तो आप जो है वो टाइम लिमिट जो आपको दी जाती है ना, उसके अकॉर्डिंग आपकी स्पीड जो है वो उसी तरीके से इंक्रीज होती रहेगी, लेकिन इसके लिए आपको ये सारी चीजें करनी पड़ेगी। फिर से सुनो, आपको क्या करना है, वन शॉट रिकॉर्ड वो देखनी है, वीडियोस देखनी है। फिर क्या करना है, तो मैंने कहा ना कि आपको क्या पढ़ना है, तो आपको वही चैप्टर पढ़ने हैं जिसके, जिसमें से ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो आप क्या करोगे, उसके लिए पीवाईक्यू सॉल्व करो। मैं ये नहीं कह रही सैंपल पेपर करो, मैं ये नहीं कह रही कि कोई और रेफरेंस बुक लेकर आओ, मैं ये कुछ नहीं कह रही हूँ, सिर्फ आपको ये दो, दो से तीन काम करने हैं, ठीक है। सो इससे इजिली आपको क्या होगा, इजिली आप फिफ्टी मार्क्स का तो ऐसा पढ़कर जाओगे कि आप जो है वो भूलोगे नहीं और इजिली क्वेश्चन के आंसर दे पाओगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये सारे काम करने हैं। मुझे लगता है कि इससे इजी मेथड आपके लिए नहीं हो सकता है। तो यहाँ पूरी पूरी किताब पढ़ने मत बैठ जाना, क्योंकि पूरी किताब पढ़ोगे कहीं ना कहीं फिर से आप जो है वो कहीं ना कहीं लैक कर जाओगे, कुछ याद नहीं रहेगा, कुछ याद रहेगा, ठीक है, तो वहां पर गड़बड़ हो सकती है। तो बस आपको ये तीन काम करने, ठीक है।
सो, कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा और thank you very much and all the very best. I hope कि आप सभी बच्चों का एग्जाम जो है कंपार्टमेंट का फर्स्ट अटेम्प्ट में ही बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए और आप आगे फर्दर जो है नेक्स्ट क्लास के लिए प्रमोट हो जाओ। So all the very best, bye bye to all. तो अभी अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हैं तो क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम को अच्छे से प्रिपेयर करना चाहते हैं जिसमें फर्स्ट आपके अटेम्प्ट में बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएं, फिर उसके बाद आपको सीयूईटी का एग्जाम भी देना है, तो इन दोनों के प्रिपरेशन को आप अभी से स्टार्ट कर दीजिए। और ये प्रिपरेशन कहां पर करवाई जा रही है आपको? ये प्रिपरेशन करवाई जा रही है आपको अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन पर, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन को अभी के अभी मोबाइल पर डाउनलोड कर लीजिए। देन उसके बाद क्या करना है, आपको यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम पे क्लिक करना है। देन उसके बाद क्या करना है, यूजी पे क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको आर्ट्स पे क्लिक करना है। अब ये मत सोचिएगा कि ये सीयूईटी के लिए है, ये क्लास ट्वेल्थ प्लस सीयूईटी दोनों के लिए है, ठीक है। तो ये है, इसकी क्लासेस जो है वो जल्दी स्टार्ट होने वाली है। तो आपको क्या करना है, समर्थ 2.0 बैच पर क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको बाय नाउ पे क्लिक करना है। बाय नाउ को क्लिक करने के बाद आप इसमें एनरोल कर जाओगे और मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए आपको कूपन कोड यूज करना है Y489। तो इस कूपन कोड को यूज करके आप इसको अप्लाई कीजिए और इस 17% के डिस्काउंट पर आपको क्या मिल गया है, 17% के डिस्काउंट पर आपको मिल गया है पूरा ये बैच, ठीक है, 9959। इसका मतलब ये कि आपके सीयूईटी के एग्जाम तक किसकी कितनी वैलिडिटी है, 12 मंथ की वैलिडिटी पर आप जो है वो साढ़े नौ हजार रुपए खर्च कर रहे हो। मुझे लगता है कि आप इससे जो एक सस्ता जो बैच होगा कहीं वो आपको कहीं पर नहीं मिलेगा। तो यहां पर अभी से अपनी तैयारी शुरू कर दी है क्लास ट्वेल्थ और बोर्ड एग्जाम, क्लास ट्वेल्थ और सीयूईटी दोनों की, ठीक है। तो दोनों में आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं और सीयूईटी में तो आपको अच्छे मार्क्स लेकर आने क्योंकि इसी के बिहाफ पर आपका कॉलेज में एडमिशन होने वाला है। सो आज इसे एनरोल कीजिए और फटाफट फटाफट से अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दीजिए। So bye bye to all.